नमस्कार, बिहार की पूर्णिया लोकसभा सीट इस समय काफी चर्चा में है। यहाँ से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं पप्पू यादव। पहले चर्चा थी कि पप्पू यादव कांग्रेस के सिंबल पर चुनाव लड़ेंगे, लेकिन कांग्रेस ने उन्हें टिकट नहीं दिया। लेकिन इसके बाद भी पप्पू यादव लगातार कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। वहीं पप्पू यादव का टिकट कटने के पीछे जिसका हाथ बताया जा रहा है लालू यादव का, पप्पू यादव उनके खिलाफ भी कुछ खुलकर नहीं बोल रहे। आखिर ऐसा क्यों? वहीं कांग्रेस पार्टी भी पप्पू यादव पर उनके निर्दलीय चुनाव लड़ने के बाद भी कोई कार्रवाई अभी तक करती हुई नहीं दिख रही है। ऐसे तमाम सवाल हैं जिन पर जवाब के लिए आज हमारे साथ एक्सपर्ट हैं मनोज मुकुल, जो कि वरिष्ठ पत्रकार हैं। एक्सपर्ट ओपिनियन में आपका बहुत बहुत स्वागत है मनोज जी।
शुक्रिया।
पहला सवाल तो यही है कि पप्पू यादव जो है वहाँ से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन साथ में वो कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद के नारे भी लगा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी उनके खिलाफ कोई कार्रवाई भी नहीं कर रही है, क्योंकि कांग्रेस तो आरजेडी के साथ है। कोई आदमी जो कांग्रेस पार्टी का नेता होने का दावा करता है और नेता है भी, और वो निर्दलीय चुनाव लड़ता है, कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद के नारे लगाता है, लेकिन फिर भी कांग्रेस पार्टी उस पर कार्रवाई अभी तक क्यों नहीं कर रही है? किस बात का इंतजार है कांग्रेस पार्टी को?
देखिए, किसलिए होता यह है चुनाव में कि जब किसी को टिकट नहीं मिलता है, गठबंधन में सीटें दूसरी पार्टियों को चली जाती है, तो कई बार ऐसी स्थिति आती है जब इंडिपेंडेंट नेता चुनाव लड़ने के लिए मैदान में उतरते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
पप्पू यादव के साथ खेल दूसरा हो गया।
हम्म।
पप्पू यादव तामझाम के साथ पिछले महीने कांग्रेस में शामिल हुए थे और उनको उम्मीद थी कि कांग्रेस उनके लिए लालू यादव से पूर्णिया की सीट मांग लेगी और पूर्णिया की सीट से हम महागठबंधन के उम्मीदवार हो जाएंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
पप्पू यादव पूर्णिया से महागठबंधन के उम्मीदवार होते तो लड़ाई दिलचस्प होती, लड़ाई रोचक होती, मुकाबला कड़ा होता।
हम्म।
लेकिन अब परिस्थितियां बदल गई है। अब क्या हो गया है कि पप्पू यादव इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हो गए।
हम्म।
पप्पू यादव पहले कांग्रेस से टिकट चाह रहे थे कि कांग्रेस हमको टिकट दे, हम कांग्रेस के सिंबल पर चुनाव लड़े, आरजेडी सपोर्ट करेगी, लेकिन कांग्रेस ने टिकट दिया नहीं।
हम्म। हम्म।
अब वहां पप्पू यादव है निर्दलीय कैंडिडेट।
हम्म।
अब कांग्रेस जो है उनका इंतजार कर रही है। देखिए अभी आठ तारीख तक नामांकन वापस लेने की तारीख है, आखिरी तारीख है।
हम्म।
तो अभी कल ही उन्होंने नामांकन भरा है और अभी वो पार्टी आला कमान के खिलाफ कुछ बोल नहीं रहे हैं।
हम्म। हम्म।
एक होता है ना कि आदमी जब चुनाव लड़ने मैदान में जाता है तो अपनी पार्टी के खिलाफ बोलता है कि भाई टिकट बेच दी है, बेच दिया, हमारे साथ अच्छा नहीं किया, इस तरह की बातें पार्टी के नेता करते हैं। लेकिन पप्पू यादव ऐसा कुछ कर नहीं रहे हैं।
हम्म।
पप्पू यादव लगातार कह रहे हैं कि हम राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बनाएंगे, हमको प्रियंका गांधी के हाथ को मजबूत करना है, सरकार को हटाना है, इस तरह की बातें पप्पू यादव कर रहे हैं। तो पप्पू यादव ने अपनी तरफ से ऐसा कोई मौका दिया नहीं है कि कांग्रेस उन पर इमीडिएट एक्शन ले। हाँ, आठ तारीख तक अगर पप्पू यादव नामांकन वापस नहीं लेते हैं और तब महागठबंधन के उम्मीदवार, जो कि आरजेडी के उम्मीदवार वहाँ बीमा भारती हैं, उनके खिलाफ मैदान में डटे रहते हैं, तब कांग्रेस मजबूरन, तब कांग्रेस को मजबूरन उनके खिलाफ एक्शन लेना होगा, गठबंधन धर्म निभाना होगा और फिर उनको बाहर का रास्ता दिखाना होगा।
हम्म। लेकिन ये पप्पू यादव की ये क्या रणनीति है? देखिए, ये बात हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं कि नुकसान पप्पू यादव का हुआ है। वो आदमी जो पूरी अब इस उम्मीद में था कि कांग्रेस पार्टी में टिकट देगी और इस उम्मीद को अपने मन में, अपने दिल में ज़िंदा रखकर वो अपनी पूरी पार्टी को ले जाके कांग्रेस में विलय करवा देते हैं, पार्टी हाथ से निकल जाती है, सिर्फ़ इस उम्मीद में कि पूर्णिया से हमें टिकट मिलेगा, लेकिन पूर्णिया से टिकट नहीं मिलता, यानी कि कांग्रेस ने कहीं ना कहीं पप्पू यादव के साथ ठीक नहीं किया, जो पप्पू यादव चाह रहे थे वो तो पूरा नहीं हुआ।
विलय कर दिया। हम्म। नहीं मिलता।
उसके बाद भी वो कांग्रेस पार्टी जिंदाबाद, राहुल गांधी जिंदाबाद, प्रियंका गांधी जिंदाबाद कर रहे हैं। ये रणनीति क्या है, क्या चाह रहे हैं पप्पू यादव?
अब देखिए, जब गठबंधन के टेबल पर बैठते हैं ना, जब गठबंधन के लिए बातचीत होती है तो उसमें बार्गेनिंग होती है कि आपका कैंडिडेट कौन है, हमारा कैंडिडेट कौन है, किसका ताकतवर, मतलब जो कास्ट इक्वेशन है उसको देखा जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर सोशल इंजीनियरिंग का फॉर्मूला देखा जाता है कि किस कैंडिडेट को हम कहाँ लड़ा रहे हैं तो उसके आसपास का क्या इम्पैक्ट होगा कैंडिडेट का।
हम्म। हम्म।
तो वो सब सोच विचार करने के बाद पार्टियाँ फैसला लेती है।
हम्म।
और जब पप्पू यादव जिस वक्त कांग्रेस में शामिल हुए उस वक्त तक आरजेडी और कांग्रेस में गठबंधन की सीटों को लेकर फैसला नहीं हुआ था।
हम्म।
उस समय तक असमंजस की स्थिति थी कि कांग्रेस कितनी सीटों पर लड़ेगी, आरजेडी उन्हें कितनी सीटों का ऑफर करेगी, मतलब सीटों के नंबर को लेकर और सीटों के जो चुनने की नाम है उनको लेकर भी असमंजस की स्थिति तब तक बनी हुई थी।
हम्म।
अब उसके बाद क्या हुआ, पप्पू यादव कांग्रेस नेताओं के भरोसे पर चले गए कांग्रेस में। अब वो जो जिस सीट की बात हो रही थी उस सीट पर लालू यादव ने भी वीटो लगा दिया कि हमको हमको अपना कैंडिडेट यहाँ से उतारना है।
हम्म।
तो उस स्थिति में कांग्रेस जो है ना अपना कैंडिडेट, अपना उम्मीदवार पूर्णिया सीट पर नहीं दे पाई, वो खाते से बाहर चली गई। अब जब खाते से बाहर चली गई तब पप्पू यादव खुद को छला हुआ महसूस करने लगे। लेकिन अभी चूँकि नया नया 10-15 दिन हुआ ही हुआ है पार्टी में गए हुए, अभी अभी अचानक से इस तरह से फैसला लेना, फैसला उनके साथ जो घटना घटी, जो हुआ, वो मतलब उसको पचाने में, उसको स्वीकार करने में समय लगेगा।
हम्म।
अभी ऐसा नहीं कि इमीडिएट जो है अभी कल गए और फिर आज।
हम्म।
पप्पू यादव राजनीति में एक बड़ा नाम है, बड़ा चेहरा है। उस इलाके में, जिस इलाके की वो राजनीति करते हैं, उस इलाके में पप्पू यादव का अच्छा खासा प्रभाव है। तो उस प्रभाव को देखते हुए पप्पू यादव ऐसा नहीं है कि सुबह ये करेंगे और शाम को ये करेंगे। तो वेट एंड वॉच की स्थिति में पप्पू यादव भी होंगे।
हम्म।
और जहाँ तक रही कांग्रेस के खिलाफ, कांग्रेस के बारे में बोलने की, तो कांग्रेस में दो दो तरह की राजनीति को समझिए, एक जो सेंट्रल लीडरशिप है, एक जो स्टेट लीडरशिप है। तो सेंट्रल लीडरशिप के कहने पर पप्पू यादव कांग्रेस में आए, कांग्रेस ज्वाइन किए।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो स्टेट लीडरशिप है उसको लगता है, चूंकि वो आरजेडी का छोटा पार्टनर है बिहार में, तो उसको लगता है कि हमको पप्पू यादव के आने से जो जो कांग्रेस के जो लोकल मतलब बिहार लेवल के जो लीडर हैं उनको ये लगता होगा, ऐसा मुझे मेरा लग, मुझे लगता है कि उनको ये लगता होगा कि पप्पू यादव चूंकि एक बड़ा नाम है और वो कांग्रेस में आते हैं और ठीक ठाक तरीके से अगर जम जम जमा जम जाते हैं तो फिर जो जो कांग्रेस के जमे जमाए लोग हैं पुराने, उनकी राजनीति के लिए दिक्कत हो सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इस लिहाज से अगर देखें तो अभी Pappu Yadav wait and watch की स्थिति में है और उनके पास आठ तारीख तक पूरा मौका है।
हम्म।
पप्पू यादव के पास भी मौका है और कांग्रेस के पास भी मौका है। अब आठ तारीख तक हमको भी आपको भी देखना पड़ेगा कि इन आठ तारीख में कांग्रेस पप्पू यादव को कहाँ तक जाके ले जाती है, कहाँ तक पहुंचाती है, कहाँ तक मना पाती है कि नहीं मना पाती है और पप्पू यादव अपने राजनीतिक पॉलिटिकल सर्वाइवल के लिए क्या करते हैं, पूर्णिया की पूर्णिया के मैदान में अड़े रहते हैं या फिर पैर पीछे खींचते हैं, कोई बीच का रास्ता निकालते हैं।
देखिए पप्पू यादव की जो छवि है वो इस इलाके में दबंग नेता के तौर पर छवि है, लेकिन आप देखिए तो इन दिनों चुनाव प्रचार में पप्पू यादव रोते हैं, बाइट देते देते रोने लग जाते हैं, मन से रोने लग जाते हैं।
दबंग नेता बिल्कुल।
लेकिन जिन्होंने धोखा दिया, जो कहते हैं कि भाई लालू यादव, जो कहा जा रहा है कि लालू यादव की वजह से उनको टिकट नहीं मिला, लालू यादव के खिलाफ एक शब्द भी नहीं बोल रहे हैं, कांग्रेस पार्टी के खिलाफ भी एक शब्द नहीं बोल रहे हैं। खासकर लालू परिवार के प्रति अभी भी उनका जो रवैया है वो बहुत ही एकदम नरम रुख अपनाए हुए हैं। आखिर वो पब्लिक के बीच क्या हासिल करना चाहते हैं, कैसे सिंपैथी गेन करना चाहते हैं?
देखिए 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 किस लिए इसमें समझिए इसको कि कांग्रेस और आरजेडी अभी अलायंस में है और पप्पू यादव लगातार कांग्रेस लीडरशिप का लीडरशिप की माला जप रहे हैं।
हम्म, हम्म,
पप्पू यादव की पत्नी भी आरजेडी में है, कांग्रेस में, माफ कीजिए, कांग्रेस में, कांग्रेस में राज्यसभा सांसद है और पप्पू यादव कांग्रेस में शामिल हुए हैं नए नए, है ना, और कांग्रेस आरजेडी का अलायंस है बिहार में इस वक्त।
हम्म, कांग्रेस में है, राज्यसभा सांसद है, हाँ। हम्म, हम्म,
तो पप्पू यादव लालू यादव के खिलाफ अगर सीधा मोर्चा खोल देते हैं तब तो कांग्रेस को इमीडिएट एक्शन लेना पड़ेगा, कांग्रेस तुरंत उनको निकालना पड़ेगा, उनको बाहर करना पड़ेगा, आउट करना पड़ेगा, है ना।
हम्म, हम्म, तुरंत कार्रवाई करनी पड़े। हम्म, हम्म,
तो पप्पू यादव जो पिछले पांच साल से तैयारी कर रहे हैं, साल भर से पूर्णिया में लगे हुए हैं, 2019 में चुनाव हारने के बाद से लगातार क्षेत्र में जो है ना लगे हुए हैं, संघर्ष कर रहे हैं, काम कर रहे हैं।
हम्म, हम्म,
तो अगर उनको टिकट नहीं, पहले तो टिकट नहीं मिला, और अगर अब नेता के खिलाफ वो बोलने लगते हैं तो फिर उनको पैदल होना पड़ेगा, उनको जमीन पर आना पड़ेगा, बात समझिए, है ना।
हम्म, हम्म,
तो इसलिए एक, एक जो है नेता जब आपके पास क्या होता है, आप जब किसी पॉलिटिकल पार्टी के सिंबल पर जाते हैं, लालटेन के सिंबल पर जाते हैं, पंजा के सिंबल पर जाते हैं, कमल, तीर या जो भी सिंबल पर जाते हैं, तो आपके पास एक बैक फोर्स होता है, कार्यकर्ताओं का एक बहुत बड़ा, कार्यकर्ताओं की एक बहुत बड़ी ताकत, हाँ नेटवर्क होता है, वो ताकत काम करती है, आप चेहरा होते हैं, है ना।
हम्म, हम्म, एक नेटवर्क होता है पूरे। हम्म,
इस, लेकिन इस वक्त क्या हुआ कि पप्पू यादव ने जो सोच के जो गए थे पंद्रह दिन पहले कांग्रेस में कि भाई हमको महागठबंधन के हम कैंडिडेट हो गए और हम कांग्रेस के सिंबल पर चुनाव लड़ेंगे, आरजेडी का कैडर हमारे साथ होगा और हम मजबूत फाइट देंगे, जीतेंगे हारेंगे तो बाद में मालूम चलेगा, काउंटिंग मालूम चलता, लेकिन हम मजबूत फाइट देते। लेकिन इस वक्त की स्थिति क्या है, इस वक्त की स्थिति यह है कि पप्पू यादव कमजोर स्थिति में है। तो, तो पब्लिक कनेक्ट के लिए आपके पास जो भी फोर्स है वो अपना फोर्स है, कोई बैकअप नहीं है, ना कांग्रेस का बैकअप है ग्राउंड पर, ना आरजेडी का बैकअप है, ना ना लेफ्ट गठबंधन का बैकअप है। जिस गठबंधन से आप उम्मीदवारी चाह रहे थे उसकी कैडर का बैकअप नहीं आपके पास। आपके पास जो भी है उस, उस इलाके में अपना है, अपना बेस है, अपना आधार है, अपने लोग हैं आपके अपने, है ना। तो उनके बीच आप जाते हैं तो आप इमोशनल होते हैं, आप ये बताने की कोशिश करते हैं कि देखिए मैं तो आपके बीच था, आपके लिए काम कर रहा था, आपके लिए संघर्ष करना चाह रहा था, आपके लिए संघर्ष कर रहा था और हमको जो है ना इस स्थिति में पहुंचा दिया गया।
हम्म,
तो वो एक, एक भावनात्मक अपील की जगह बना रहे हैं, भावनात्मक अपील की गुंजाइश छोड़ रहे हैं, ताकि किसी, ताकि अगर कल को कोई मौका मिलता है, इस तरह की चीजें होती है, तो अपने लिए वो जगह बना सके।
हम्म, ठीक है।
जहां तक आपने एक, एक, एक और सवाल पूछा कि लालू यादव के खिलाफ नहीं बोल रहे हैं, तो उस पर भी आना चाहूंगा फिर से कि लालू यादव के खिलाफ बोल के वो पूर्णिया को, चूंकि लालू यादव और पप्पू यादव एक ही बिरादरी के हैं, और आप ये बात समझिए यादव बिरादरी के हैं, और बिहार में ओबीसी में सबसे अधिक संख्या यादवों की है, और अभी भी यादवों के सर्वमान्य नेता और सबसे बड़े नेता बिहार में लालू यादव ही है।
ठीक है, एक ठीक है।
तो लालू यादव के खिलाफ बोल के जो पूर्णिया में डेढ़ दो लाख यादव वोटर हैं उनको निराश नहीं कर सकते, वो नाराज नहीं कर सकते इस वक्त।
हम्म। हम्म। अच्छा, एक वो सवाल जिसपे मतलब मुझे लगता है किसी मीडिया चैनल्स में चर्चा नहीं हुई है, किसी डिजिटल चैनल में चर्चा नहीं हुई है, वो मैं ये आपसे ये जानना चाहूँगा, आप बिहार से जुड़े हुए हैं और बिहार की राजनीति को समझते हैं, गहरी समझ है आपको पूर्णिया सीट को लेकर भी, तो वहाँ जो पूर्णिया के अंदर जो कांग्रेस पार्टी जो कार्यकर्ता हैं, जो जिला स्तरीय कार्यकर्ता हैं, तो वो किसके साथ है?
जी।
चूँकि पप्पू यादव इस समय कांग्रेस के नेता हैं, कांग्रेस के नेता हैं और चुनाव भी लड़ रहे हैं, दूसरी तरफ से महागठबंधन उम्मीदवार बनाए बीमा भारती को, तो वहाँ का जो कांग्रेस के जो कार्यकर्ता हैं उनके मन में क्या है, वो किसके साथ हैं, उनके अंदर की बात क्या है?
अब देखिए वहाँ, वहाँ समझिए, वहाँ पप्पू यादव के आने से पहले वहाँ अगर पप्पू यादव नहीं होते, महागठबंधन में नहीं आते, कांग्रेस में नहीं आते, तो पप्पू यादव इससे पहले अपनी एक नई पार्टी, अप, अपनी पार्टी चला रहे थे, जन अधिकार, जन अधिकारी पार्टी की राजनीति करते थे पूरे बिहार लेवल में, उनका अपना एक संगठन था, एक ढांचा था उनका, है ना।
हम्म। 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 जन अधिकार पार्टी। हम्म।
लेकिन पूर्णिया में ऑलरेडी कांग्रेस के टिकट पर दो दो बार पप्पू सिंह, उदय सिंह उर्फ पप्पू सिंह चुनाव लड़ चुके हैं, जो कांग्रेस, जो पहले बीजेपी के भी एमपी रहे हैं दो बार, लेकिन पिछले, पिछले दो दफे से वो कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़के हार चुके थे।
हम्म। हम्म। हार चुके हैं। हम्म।
तो आप समझिए कि पप्पू यादव के कांग्रेस में आने की वजह से पिछले हफ्ते उन्होंने अपने घर पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और उसमें जो है ना उन्होंने ऐलान किया कि चूंकि पप्पू यादव आ गए हैं और हम साथ में राजनीति नहीं कर सकते, तो उन्होंने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया, मतलब कांग्रेस छोड़ दी पप्पू सिंह ने।
हम्म। हम्म।
तो जो लोकल जो राजनीति है पूर्णिया की, उसमें इस वक्त कोई भी पार्टी जो संगठन जो होता है, जो संगठन का ढांचा होता है, वो अपने लीडरशिप के खिलाफ नहीं जाना चाहता है, वो अपने लोकल लीडर के खिलाफ नहीं जाना चाहता है। तो पप्पू यादव चूंकि कांग्रेस में नए नए आए ही थे, तो जो वहां का संगठन है वो संगठन ऑलरेडी स्टेट जो लीडर है पार्टी का, उसके, उसके चुने, चुने हुए लोग हैं, जो लोकल एमपी चाहे लोकल एमएलए हैं उसके, उसके जो साथ काम करने वाले लोग हैं, जो लोकल एमपी के कैंडिडेट हैं उसके साथ काम करने वाले लोग हैं, तो संगठन पर उन लोगों की पकड़ होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उनका स्वाभाविक रूप से समर्थन जो है महागठबंधन के साथ होगा।
हम्म।
बात समझ रहे हैं?
ठीक है, समझ गया।
मतलब उनका स्वाभाविक रूप से समर्थन इस वक्त बीमा भारती के साथ होगा।
कल को क्या होगा पता नहीं, बीमा भारती कैंडिडेट हैं, पप्पू यादव कैंडिडेट है, क्या होता है, कौन वापस लेता है, नामांकन नहीं लेता है, बात की बात है।
ठीक है। ठीक है।
लेकिन स्वाभाविक रूप से गठबंधन
ठीक है, आखिरी सवाल ये कि अगर पप्पू यादव भी चुनाव लड़ते हैं, ठीक है, निर्दलीय, अगर बीमा भारती भी लड़ते हैं, महागठबंधन को उम्मीदवार बनती है, भाजपा के संतोष कुशवाहा भी हैं, संतोष कुशवाहा है ना, तो अगर ये तीन जेडीयू के, तो अगर ये तीनों वहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं तो एक पत्रकार के तौर पर आपको क्या लगता है किसका पलड़ा भारी आप देखते हैं?
जी जेडीयू के। देखिए अभी एक चीज़ और मैं अब अभी अपडेट करना चाहूँगा किसलिए कि देखिए अभी लालू यादव ने दरवाजे बंद नहीं किए हैं, अभी पप्पू यादव के लिए आखिरी रास्ता बचा हुआ है।
हम्म। हम्म।
आखिरी रास्ता है आठ अप्रैल शाम चार बजे तक का, जो नामांकन वापस लेने की लेने का वक्त होता है, तीन साढ़े तीन चार जो भी वक्त होता है, उस वक्त तक का वक्त पप्पू यादव के पास बचा हुआ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर पप्पू यादव नामांकन वापस ले लेते हैं तो फिर उनके पास विकल्प है आरजेडी के टिकट पर या फिर लालू यादव अगर उदारता दिखाते हैं तो कांग्रेस के टिकट पर मधेपुरा से चुनाव लड़ने का।
हम्म।
अभी आरजेडी ने, लालू यादव ने मधेपुरा से कैंडिडेट का अनाउंसमेंट नहीं किया है।
हम्म।
और और हम सब जानते हैं कि लालू यादव ने उनको ऑफर दिया था कि आप मधेपुरा से जाके आरजेडी के सिंबल पर चुनाव लड़िए पप्पू यादव को।
हम्म। हम्म। हम्म।
जिस दिन पप्पू यादव कांग्रेस में शामिल हुए हैं उस रात पटना में जाके लालू यादव से मिले थे, तो उस दिन उनको यह ऑफर किया गया था कि आप जाके मधेपुरा से चुनाव लड़िए आरजेडी से।
हम्म। हम्म।
इन्होंने कहा कि मधेपुरा में मैं हार चुका हूँ दो दो बार, तब मैं जाकर वहाँ नहीं नहीं लड़ना चाहता।
ठीक ठीक ठीक।
लेकिन अभी भी लालू यादव ने मधेपुरा में पत्ते नहीं खोले हैं। तो मतलब आखिरी विकल्प जो पॉलिटिकल कॉरिडोर में चर्चा है पटना से लेकर दिल्ली तक कि लालू यादव ने अभी मधेपुरा में पप्पू यादव के लिए स्कोप छोड़ रखा है।
हम्म। हम्म।
अगर आठ तारीख तक पप्पू यादव नामांकन वापस ले ले लेते हैं, अगर दबाव में आ जाते हैं कांग्रेस के, आरजेडी के, महागठबंधन के, तो फिर उनके लिए रास्ता खुला हुआ है मधेपुरा से चुनाव लड़ने का।
हम्म।
लेकिन अगर आप कह रहे हैं कि भाई अगर पूर्णिया से ही लड़ते हैं, पूर्णिया से तीन कैंडिडेट हो गए, बीमा भारती, पप्पू यादव और संतोष कुशवाहा, तब क्या सिचुएशन होगा?
हम्म। हम्म।
तो वैसी स्थिति में आप देखिए वहां जो पूर्णिया सीट है वहां सात लाख मुसलमान वोटर है, चालीस परसेंट वोटर जो है ना मुस्लिम है, मुस्लिम।
हम्म।
तो जो मुस्लिम वोटर है वो आरजेडी मतलब महागठबंधन का एक बेस वोट है, आधार वोट है।
हम्म।
जो लालू यादव ने प्रयोग किया अति पिछड़ी जाति के बीमा भारती को लड़ाने का, वो प्रयोग सिर्फ पूर्णिया सीट के लिए नहीं, के लिए नहीं है, वो प्रयोग आसपास की सीटों के लिए भी है, वो प्रयोग विधानसभा चुनाव के लिए भी है, क्योंकि जो अति पिछड़ी जाति का वोटर है, जो वोट बैंक है, इस पर नीतीश कुमार की गहरी पकड़ है।
हम्म। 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 हम्म।
और आज से नहीं, दस सालों से बारह सालों से नीतीश कुमार का इस वोट बैंक पर अच्छा खासा प्रभाव है।
हम्म।
इसी वोट बैंक के दम पर नीतीश कुमार बीजेपी से और आरजेडी से बार्गेन करते हैं सीटों को लेकर।
हम्म।
तो ऐसी स्थिति में वहां अगर बीमा भारती, पप्पू यादव और संतोष कुशवाहा, तो अभी संतोष कुशवाहा को इसमें माइनस रखिए आप, तो बीमा भारती और पप्पू यादव दोनों अगर चुनाव लड़ते हैं तो जो मुसलमान वोटर है वो बीमा भारती और पप्पू यादव में डिवाइड होगा, क्योंकि पप्पू यादव की एक अपनी छवि है, एक अपना चूंकि वो लोकल लीडरशिप है और वो प्रभाव रखते हैं, वो पूर्णिया से निर्दलीय एमपी भी रह चुके हैं।
हम्म। हम्म।
तो पप्पू यादव, मुसलमान जो वोट है वो डिवाइड होगा, तो इसका सीधा सीधा नुकसान वहाँ महागठबंधन को होगा। जो यादव वोटर है एक से डेढ़ लाख के आसपास, वो यादव वोटर भी डिवाइड होगा। वो लालू यादव के नाम पर बीमा भारती के साथ भी जाएगा, वो लालू, वो पप्पू यादव के नाम पर पप्पू यादव के साथ भी खड़ा होगा।
हम्म। हम्म।
हालाँकि पप्पू यादव अपने कार्यक्रमों में, इंटरव्यू में यही कहते हैं कि भाई हम जाति की राजनीति नहीं करते हैं, हम जमात की राजनीति करते हैं। लेकिन बिना जाति की कल्पना किए आप बिहार की पॉलिटिक्स को डिस्क्राइब नहीं कर सकते।
हम्म।
ऐसी स्थिति में जो मुसलमान वोटर है, जो यादव वोटर है, जो अति पिछड़ी जाति का वोट बैंक है, वो देखिए वो भी डिवाइड होगा।
हम्म।
अति पिछड़ी जाति का वोट बैंक अभी वोट जो है ना एक मुश्त मिलता रहा है जेडीयू को, लेकिन बीमा भारती के कैंडिडेट होने से क्या होगा कि जो संतोष कुशवाहा को एक मुश्त वोट मिलता है जेडीयू कैंडिडेट को, वो वोट जो है ना डिवाइड हो गया, वो वोट डिवाइड होगा संतोष कुशवाहा में और बीमा भारती में।
हम्म।
तो ऐसा ऐसा नहीं है कि पप्पू यादव अगर इंडिपेंडेंट खड़ा होते हैं तो वहाँ बहुत कमजोर स्थिति में होंगे। हाँ, उनके पास कैडर नहीं होगा, जीतेंगे कि नहीं जीतेंगे बात की बात है, लेकिन बहुत बहुत ही मजबूत नहीं होंगे तो बहुत कमजोर भी नहीं होंगे।
हम्म।
हो सकता है फाइट में रहे, हो सकता है कि लड़ाई में रहे, तो हो, हो कुछ भी सकता है वहाँ, किसी को कम नहीं नाप सकते आप।
हम्म। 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 तो तो पूर्णिया सीट को लेकर मैंने चर्चा की कि भाई पप्पू यादव कांग्रेस के खिलाफ क्यों नहीं बोल
मेरा यार।
तो पूर्णिया सीट को लेकर हमने चर्चा की कि भाई पूर्णिया में क्या होगा, पप्पू यादव, बीमा भारती और संतोष कुशवाहा चुनाव लड़ते हैं तो किसका पलड़ा भारी है। वहीं पप्पू यादव को कांग्रेस ने इस बार टिकट नहीं दिया, लेकिन पप्पू यादव ने खुलकर कांग्रेस के खिलाफ क्यों नहीं बोल रहे हैं, लालू यादव के खिलाफ खुलकर क्यों नहीं बोल रहे हैं, इन तमाम मुद्दों पर हमने चर्चा की। बाकी इस पर आप क्या सोचते हैं, हमें राय जरूर बताइएगा और तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए ABPLIVE.